अल्कलाइन बॉटर और यह आपका इस्प्राइड और यह आपका खिल्ले बॉटर है आप देख रहे हैं कि इसमें लिखा होगा पीद एड़ेड मिन्नल्स यह मार्केट में आपको 20 रुपय में एक लिटर पानी मिल जाता है अब यह मिन्नल एड़ेड वही लोग लिख सकते हैं जिनके के बॉटर में कम्पनी के बॉटर है प्राइं मिन्नल एड़ेड होता है तो इनका जो पानी होता है वह तुड़ा अच्छा होता है ब्रैंडेड बात्पी पोटल सहीं और इसलिए यह लिखते हैं भी है वेद हुआ अठितवमाजिव एड़ेड का मतलब हो गया कि इसके अंदर जो आरो वाटर है उसमें मिन्नल को एड़ किया गया है इसलिए इसको बोलते हैं मिन्नल एड़ेड समाहे तर आप बाजार में देखेंगे तो कई शारे भाटर में लिखाता है पकेट ब्रींकिआट है वोहीं लिख सकते हैं उनके आरव के पानी में कोई बीस करेंगा अलग से कोई मिनदल्स अड़्ड नहीं किया आथा इसलिए वो बीद अड़म नहीं लिख सकते हैं कि यह पिसलरी और किनले में देखा बिल्न एडट किया आता है तो यह मार्केट में आपको 20 रुपय में अवाइलेबल हो जाता है कि अर्यापका इस्प्राइट है कि और यह कोका कोला ब्रांडब है कमपनी ब्रांड़ एक क्यों सारे इनके ब्रैंड्ट है सिसे कि कि всё को म The कि यह पना थिक्षू के सारे ऊसी के इसकर डिक्याइब्सारीट कहा इस एक आफ इस सारे भ्रैंड ड्यक्ति Mrs330 की अब में और यहां के अब को दिखाएं यहां पर इक वीडियो कि खास जानकारी के लिए और यह आपके चार गलास रखे हुए हैं आप देखेंगे अभी हम दिखाएंगे इसमें आपको और यह आपका है पी यह इन्डिकेटर आप देख रहें की यह आपका पी कि यह आपका है कि पीएच इसकेल को हम एक से जिरो से चौधा तक माप करते हैं कि इसमें आपको दिखाएंगे अलग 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 आने के प्लिए अब आप पकड़िए इस तरह से कि कई कई लोग इसमें इसकी बेस्टी टिक कर दें विडियो फोकस में आपको अ कि यह कि यह कि यह विए तो आम इसको तिले के पास में रखते हैं और यह आपका आरो यह आरो यह आ आज हो तो आता है यह आपको दिखा रहे हो गया आरो अवटर अरिया आपका ओगा यह आपका ओूंडब अब यह आपका किले अभी अमने इसमें कोल्डिंग डाली नहीं है अभी आम इसको कोल्डिंग डालते हैं आप देते हैं यह आपका कोल्डिंग डाल जाए आपका इस्प्राइट अब कि यह आपका है और अरो बाटर देखते हैं यह दोस्तों यह पी एच इंडिकेटर स्केल ठीके आप जैसा कि आपने पहले देखा था यह जड़ा इसे हम जो है पीएच स्केल माप करते हैं यह सारे पानी रखे हुए हमारे पास अरो हो गया अलकलाइन हो गया और आपका कोल्टरिंग हो गई और यह आपका किल्ले बाटर हो गया अब हम आपको दिखाएंगे किस पानी का कितना पीएच बेलू होती है तो पहले हम एक्सपरिमेंट करेंगे आपका आरू विडना कि अगका यह स्वास्वर्ण कषब दिए यह क्वीमें उपका नया थे सबस्वास्वाद कितने कितने हो गुफ गया तो पुदस्वास्त है अर्या व्यावादा़र्ण। झाल झाल कि दोस्तों हमने ये बराबर बराबर मात्रा में अधिस में अच्छा रही है मुझे लिए बेटरी के काम लेगा है इसमें जो लेकर आधा हूं और बेटरी ओवर विश्मसी तुमारा करूंट अ इनका बन लेटरी का था तो ये सटेंड बीडियो बना रहे हैं तो इसमें आप देख रहे हैंगे अमने बराबर मात्रा में ये पी-च इंडिकेटर डाला हुआ है अब देख रहे हैं ये प्यप्सी का है ये आपका कोल्ड डिंग है ये आपका अलकलाइन है ये आपका आरो बाट रहे है तो दोस्तों अब यह हमिने हिलाते हैं यह कर दो अब देखेंगे नजारा की जो आरो का पानी का टीड़ियस कटना था पांच पांस त्पांस था ये पान था तो पांस झीडियस ये था इसलीए यह थोड़ा पानी यह था एडिसिक माना जाता है एसिडिक मना जाता है क्योंकि अगर इसका TDS 50 होता पचास या साथ होता अभी मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाई थी उसमें आरो का बाटर दिखाया था चेक करके कि उसमें भी pH बैलू मैंटेन होती है और उसमें सारे मिननल्स एड़ होते हैं अगर पानी आरो का TDS 50, 55, 45 60, 70 है यह तो इसलिए थोड़ा TDS यह कम है इसलिए इसका pH लेवल थोड़ा लो हो गया ठीक है दोस्तों लेकिन यह किसी भी तरह का नुकसान नहीं करेगा बॉड़ी के लिए क्योंकि इसके अंदर pH है लेकिन कम मात्रा में है ठीक है आप pH इंडिकेटर को देख सकते हैं कि अब आप हम आते हैं यहां पर दूसरा इस्टेफ है आपका alkaline अब देखिए आपने यह इसका टीडियस के तरह 65 पीडियस है यह दोस्तों मेरे घर का पानी है इसको हम यूज करते हैं और रोजाना हम इसको पीते हैं और बहुत ही healthy water है तो आप देख रहे हैं इसका color और दस के बीच में इसका टीडियस आ रहा है क्योंकि इसका color बता रहा है कि इसका 9 से 10 के बीच में pH आ रहा है ठीक है दोस्तों तो यह बाट यह जो alkaline water है यह बहुत ही healthy water है आपके स्वास्थे के लिए बहुत ही अच्छा है आपकी body को maintain करेगा कई सारे रोग से आपको नियाद दिलाएगा और आपके body का immune system बढ़ाएगा और आपकी रोग प्रतिरोधत छमता को भी बढ़ाएगा तो अगर आपकी body के अंदर आपकी body alkaline है तो आपके body के अंदर कोई भी रोग नहीं आएगा अगर इसका TDS 65 से और थोड़ा और इनकीश कर देंगे त जो लोग अपने बच्चों को पिला रहें आप सकते हैं कि क्या है पीच लेवल है दोस्तों ये ऐसा धीमा जहर है जो अपने बच्चों को धीरे धीरे पिला रहें यbbles कौन सा यह क्या था पीन है यह पकोल्डृंड इंडिकेटर प्नोर जेख केमिकलम न हापने वाला यह है यह इसका जीनोय से यहिसकों मिखस करिए यही ईए यह जीनोय स्वार्ट ट्रौ अग्रत वीस का भाडरिक फाक ऑफ सी के नाम पर या कि स्प्राइट या और कई सारे कोल्डरिंग के नाम पर पी रहे हैं देख रहे हैं दोस्तों ये एक ऐसा धीमा जहरा जो आपकी बोड़ी को थीरे थीरे खतम कर देगा है तो प्लीज इसको सेयर करें और इसे कम से कम हो सके तो गुजारी से मेरी निवेदन है कि इसको पीनट छोड़ी जो आपने बच्चों को लोग पिला रहे हैं उनकी ग्रोथ रुख जाती है उनका दबला पेंट रुख जाता है जो लोग ज़्यादा पोल्डरिंग पीते हैं अग्स यह का है किल्ले वाटर भीत दोस्तों यह आपका मिनल एड़ड है तो इसलिए इसका पी अच्छ है लगभग आपका 7-8 की बीच्च है तो यह राम पूल नहीं है और अगर दो लिटर एक बंदा पानी पीता है तो दो लिटर के हिसाब से हम देखते हैं तो दस लिटर पानी होता है और दस लिटर का जो वैलू हो गया वह कितना हो गया के जाप से दोसो रुपए कि पर्डे हो गया तो 200 रुपए के यसाफ ब़ोरे मंद्री टीका लगाएं गया तो सी तना हो गया इस पुर मंड़ं मैं तो पर मंद्रेन हम एक मसीन लगवा लेते हैं इस तो दो महिने वहिने में हमारा दो फिर हो जाएगा दो हुझमाने दो संकल्प लगाए ön यह कृघंए और अगर अगर हम जरो प्लस अलकलाइन अर अगर आप अरो देंगे जो आपका बेस क्योफ़ नमें और उसमें पार थी और अपने भाल आतनेwrिणे उसने पिकंड़ contract झाल झाल